Hello dear students, welcome to the IMB education. आज की इस वीडियो में हम कर रहे हैं class 11th biology का chapter number 2 biological classification, और इसमें हम केवल वो टॉपिक्स देखने वाले हैं जहां से neet के अंदर प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन आ चुके हैं लास्ट 15 ईयर्स के अंदर। और आपको बता दूं कि यहां से जहां से ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुके हैं वो टॉपिक्स काफ़ी रिपीट होते हैं, यानी वहां से बार बार क्वेश्चन आते हैं। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, तो जैसे ही हम उन टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। देखिए यहाँ पर केवल हम उन टॉपिक्स को डिस्कस करने वाले हैं जहाँ से लास्ट 15 इयर्स के अंदर neet में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अगर आपको ncert का वन शॉट करना है जहाँ पर हर एक टॉपिक डिस्कस किया जाए तो वो हम ऑलरेडी जो है हमारे चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट के अंदर कर चुके हैं। और अगर आपको ये Biology के नोट्स परचेज करने हैं जहाँ पर इस टाइप के ये नोट्स चाहिए जहाँ पे आपको हर एक चैप्टर मिल जाए कि वहाँ से कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आ चुके हैं, वो टॉपिक आपको हाईलाइटेड मिल जाए, तो भी आप ये डिस्क्रिप्शन में इसका link मिल जाएगा, वहाँ से आप परचेज कर सकते हो या फिर WhatsApp पे Contact कर सकते हो, सबकी डिटेल भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हम चैप्टर करवा चुके हैं द लिविंग वर्ल्ड, वहाँ पर भी हमने सेम टॉपिक्स करवाए थे। और आपको बता दूं कि 40 टू 50% जो होता है, 40 टू 50 60% तो है वो टॉपिक्स रिपीट होते हैं। अब आपको धीरे धीरे वो समझ में आ जाएगा जैसे जैसे इस चैप्टर के अंदर हम आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर देखिए जैसे ये चैप्टर स्टार्ट होता है, आपको बता दूं जो ये नोट्स है वो प्योर ncert है, यानी हेडिंग वगैरह वही है सेम जो ncert के अंदर है और जो कंटेंट है वो भी ncert का है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर अलग अलग साइंटिस्ट वगैरह क्लासिफिकेशन वगैरह आती है, यहाँ से कोई भी क्वेश्चन नहीं आया है। फिर उसके बाद में ये characteristics of the five kingdom, ये टेबल आ जाती है इस चैप्टर के अंदर जो ncert के अंदर है, वहाँ से भी क्वेश्चन नहीं आया। बट यहाँ से देखिए आर एच विटेकर, यहाँ से neet 2014 में क्वेश्चन आ चुका है कि आर एच विटेकर 1969 के अंदर जो है वो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन प्रपोज किया था। कौन कौन से फाइव किंगडम थे? मोनेरा था, प्रोटिस्टा था, फंजाई था, प्लांटी था और एनिमेलिया था। अब क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया था कि मेन क्राइटेरिया क्या था, the main criteria for classification used by him, यानी जो आर एच विटेकर थे उसने फाइव किंगडम के अंदर जब बनाए थे उसमें कौन से मेन क्राइटेरिया लिए थे जिसकी वजह से उनको उन्होंने फाइव किंगडम के अंदर क्लासीफाई किया था। तो एक तो था सेल स्ट्रक्चर, एक था बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, एक था मोड ऑफ न्यूट्रिशन, एक था रिप्रोडक्शन एंड एक था हमारा फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप। ये हमारे पास में जो टोटल फाइव ऐसे क्राइटेरिया थे जिनके ऊपर बेस्ड था। यहाँ पर दिखाई भी दे जाएगा, ये हमारा रहा five kingdom Monera, Protista, Fungi, Plantae और एनिमेलिया। ये सेल टाइप हो गए जैसे प्रोकैरियोटिक है, यूकैरियोटिक, ये सेल वॉल हो गई किस टाइप का, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हो गई, यानी यहाँ पर ये वही सेम चीज़ है कि जो प्रोकैरियोटिक वहाँ पे एब्सेंट होती है, यूकैरियोटिक में प्रेजेंट होती है। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होगी कैसी है, सेलुलर है, मल्टी सेलुलर टिश्यू है या organ system, and mode of nutrition हो गई, यानी ऑटोट्रोपिक है या फिर हेट्रोट्रोपिक है या किस टाइप का है यहाँ पर। तो ये सब कुछ यहाँ पर इन्होंने डिस्कस किया था। तो यहाँ से हमारा 2014 के अंदर क्वेश्चन आ चुका है, क्लियर है। फिर उसके बाद में हम आगे चलते हैं तो यहाँ से neet में कोई भी क्वेश्चन आया था। फिर हमारा सबसे पहला किंगडम स्टार्ट हो जाता है किंगडम मोनेरा। अब किंगडम मोनेरा के अंदर सिंपल बताया कि यहाँ पे जो most evident micro organism present होते हैं और बैक्टीरिया जो होते हैं वो सोल मेंबर होते हैं किंगडम मोनेरा के अंदर, यानी जनरली कैसे होते हैं वो यूनिसेलुलर और प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म यहाँ पर हमें मिलेंगे।
इसी के अंदर अलग-अलग आ जाते हैं, उसमें आता है आर्ची बैक्टीरिया। अब आर्ची बैक्टीरिया से आपको यहाँ पता चल जाएगा कि कैसे मैंने बताया था कि क्वेश्चंस बार-बार रिपीट होते हैं। अब देखिए आर्ची बैक्टीरिया से ये वाला जो पोर्शन यहाँ से देखिए, यहाँ पे जहाँ से neet 2013 में क्वेश्चन आ चुका है, फिर 16 में क्वेश्चन आ चुका है, 17 में आ चुका है और फिर उसके बाद यहाँ पे 19 में भी यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है। अब यहाँ पर जो आर्ची बैक्टीरिया होती है वो बहुत ही स्पेशल बैक्टीरिया होते हैं। क्यों? क्योंकि ये ज़्यादातर हार्श हैबिटेट के अंदर भी सर्वाइव कर जाते हैं। जैसे अगर कोई साल्टी एरियाज में रह रहा है एक्सट्रीमली तो उसको बोलते हैं हेलोफाइल्स, हॉट स्प्रिंग में रह रहा है तो उसको बोलते हैं थर्मो एसिडोफाइल्स, मार्शी एरियाज में रह रहे हैं तो उसको बोलते हैं मिथेनोजन। और यहाँ पर डीप ओशन के अंदर भी ये रह सकते हैं जहाँ पर कोई भी सनलाइट प्रेजेंट नहीं होती है, वहाँ पर भी जो है आर्ची बैक्टीरिया मिल जाते हैं। ये लाइन जो है ये ncert में नहीं दी हुई है, बट इससे क्वेश्चन आ चुका है, आगे भी अगर क्वेश्चन आए तो हो सकता है कि इस टाइप का हो, तो वो लाइन भी हमने मेंशन कर दी है। फिर यहाँ से 2014 में क्वेश्चन आ चुका है, यानी आर्ची बैक्टीरिया जो होते हैं वो डिफर होते हैं अदर बैक्टीरिया से। अब ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो आर्ची बैक्टीरिया होते हैं वो अदर बैक्टीरिया से डिफर होते हैं किस बेस पे? By having a different cell wall structure, यानी जो इनकी सेल वॉल होती है वो अदर बैक्टीरिया से थोड़ी सी डिफरेंट होती है, and this feature is responsible for their survival in extreme condition. और इसी की वजह से जो ये आर्ची बैक्टीरिया होते हैं वो एक्सट्रीम कंडीशन के अंदर भी सर्वाइव कर जाते हैं, जैसे यानी salty areas, hot spring, marshy areas के अंदर भी। क्लियर हो गया? ओके, अब हम बात करते हैं यहाँ पे देखिए जो मार्सी एरियाज यानी मिथेनोजेंस। अब यहाँ से देखिए 2016 में जहाँ से क्वेश्चन आया वहाँ से 2019 में भी क्वेश्चन आया। अब यहाँ पे बात करते हैं मिथेनोजेंस। मिथेनोजेंस किसके अंदर आएंगे? आर्ची बैक्टीरिया के अंदर आएंगे। अब आपको बता दूं कि class 12th के अंदर भी जो है वो एक यूनिट के अंदर बायोगैस का आएगा पूरा पोर्शन, तो जहाँ पर हम बायोगैस के बारे में बात करेंगे तो वहाँ पर भी क्या आएगा, बायोगैस के अंदर भी मिथेनोजेंस का पोर्शन आएगा। तो ये आप ये मान सकते हो कि वो जो 12th वाला चैप्टर है माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर, वहाँ से और यहाँ से लिंक है। Methanogens are present in the gut of several ruminant animals, यानी जो मिथेनोजेंस होते हैं वो रूमिनेट जो उनके अंदर स्टोमक के अंदर पार्ट होता है वहां पर वो प्रेजेंट होते हैं। किसके अंदर? Such as cows and buffaloes के अंदर। And they are responsible for the production of methane that is biogas. मैंने बता दिया कि बायोगैस वहां से और यहाँ से लिंक भी आप कर सकते हो from the dung of these animals. यहाँ से 2016 में और 2019 में क्वेश्चन आ चुका है, तो काफी इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं अब यहाँ पे you bacteria की। अब देखिए you bacteria से यहाँ से देखिए 2016 में क्वेश्चन आ चुका है कि यहाँ पे जो thousands of different eubacteria, और you bacteria को क्या बोला जाता है, ट्रू बैक्टीरिया बोला जाता है। यानी ट्रू बैक्टीरिया अगर किसको बोला जाता है, you bacteria को बोला जाता है। फिर उसके बाद में देखिए साइनो बैक्टीरिया की बात करें। अब मैंने क्यों बोला था, यहाँ से आप खुद देख सकते हो, यहाँ से जहाँ से 2012 में क्वेश्चन आया, वहां से 2020 में भी क्वेश्चन आया और वहीं से 2022 में भी क्वेश्चन आ चुका है। क्लियर है? उसी टाइप से यहाँ से देखोगे जहाँ से 2012 में क्वेश्चन आया, वहां से 2020 में भी क्वेश्चन आया और वहां से 2021 में भी क्वेश्चन आया। तो इसलिए मैंने बोला कि कई बार जो होते हैं वो टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट होते हैं कि वो बार बार रिपीट करते हैं। अब देखिए the cyanobacteria also refer to as the blue green algae, यानी जो साइनोबैक्टीरिया होते हैं उसको हम ब्लू ग्रीन एल्गी बोलते हैं और शॉर्ट फॉर्म के अंदर इसको बी जी ए बोला जाता है, ब्लू ग्रीन एल्गी, ये भी आप याद रख सकते हो। हैविंग क्लोरोफिल ए, क्यों? क्योंकि इनके पास होता है क्लोरोफिल ए जो कि सिमिलर होता है ग्रीन प्लांट्स में, यानी जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं उसके अंदर भी क्लोरोफिल ए मिलता है और यहाँ पर भी क्लोरोफिल ए मिलता है। एंड आर फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रोप, और ये कैसे होते हैं? फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रोप होते हैं। क्यों? क्योंकि प्लांट्स भी फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं, उनके पास क्लोरोफिल होता है और ये भी फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं, इसलिए। क्लियर हो गया। उसके अलावा यहाँ पे देखिए, they often forms blooms in polluted water bodies. अब यहाँ पर जो साइनोबैक्टीरिया होते हैं वो ज़्यादातर ब्लूम्स भी बना लेते हैं, जहाँ पे पॉल्यूटेड वाटर होगा उसके ऊपर जो है वो ग्रीन ग्रीन कलर आपको दिखाई दे जाएगा इस टाइप का। तो वहाँ पर जहाँ पर स्टेगनेंट वाटर यानी पानी रुक जाता है वहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा। तो वो भी किसकी वजह से होता है? बीजीए की वजह से होता है। इसके अलावा क्या कर सकते हैं, some of these organisms can fix atmospheric nitrogen. देखिए मिनरल न्यूट्रिशन जो आपका प्लांट फिजियोलॉजी यूनिट है वहाँ पे आपका जो है वो नाइट्रोजन साइकिल कंप्लीट आती है। Some of these organisms can fix atmospheric nitrogen in specialise cell. तो यहाँ पर ये कुछ स्पेशलाइज सेल होते हैं जिनको बोलते हैं हेट्रोसिस्ट। यहाँ पे ये डायग्राम है, यहाँ पे दिखाया गया है हेट्रोसिस्ट, और ये म्यूसिलेनिजस सीथ होती है, इसके बारे में जिटिलेनिस सीथ होती है जहाँ पे ये पूरी सराउंडेड जो कॉलोनी होती है। अब यहाँ पे देखिए हेट्रोसिस्ट होते हैं और ये हेट्रोसिस्ट क्या करती है, ये जो नाइट्रोजन फिक्सेशन है उसके अंदर हेल्प करते हैं। एग्जाम्पल दिया हुआ है नोस्टोक एंड एनाबेना। तो नोस्टोक एंड एनाबेना क्या है, आपके यू बैक्टीरिया है जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन के अंदर हेल्प करते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि थ्री टाइम्स यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं पैथोजन। अब आपको ये भी याद रखना है कि यहाँ पे कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं जो कि पैथोजन्स होते हैं, यानी हेट्रोट्रोपिक बैक्टीरिया भी होते हैं। अभी तक हमने ब्लू ग्रीन एल्गी पढ़ा था, वो कैसे थे? वो ऑटोट्रोपिक थे। फिर कीमोसिंथेटिक भी होते हैं जो कि क्या करते हैं, यहाँ पर जो नाइट्रेट एमोनिया वगैरह होते हैं उनसे एनर्जी को रिलीज करते हैं, एटीपी प्रोडक्शन बनाते हैं, और कुछ हेट्रोट्रोपिक भी होते हैं। क्लियर है। अब हेट्रोट्रोपिक के अंदर जो है वो कुछ एक पैथोजन भी होते हैं। यहाँ पे देखिए, some are pathogen causing damage to human beings, crop, farm, animals and pets. अब यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से 2016 में क्वेश्चन आ चुका है। और आपको बता दूं ये वाला जो क्वेश्चन है वो ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज से रिलेट करता है, क्योंकि यहाँ पे देखिए कुछ डिजीज के नाम दिए जैसे cholera, typhoid, tetanus, citrus canker are well known disease caused by the different bacteria. यानी ऐसी कौन सी डिजीज है जो बैक्टीरिया से होती है, चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं, cholera, typhoid, tetanus, citrus canker. तो ये आपको याद रखना है। क्लियर है। फिर उसके अंदर बैक्टीरिया जो रिप्रोडक्शन है वहां से क्वेश्चन आया है। बट अब यहाँ पे देखिए माइकोप्लाज्मा काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये माइकोप्लाज्मा एक ऑर्गेनिज्म होता है। यहाँ से 2015 में क्वेश्चन आया, फिर वहां से 17 में भी क्वेश्चन आया, फिर वहां से 2022 में भी क्वेश्चन आ गया। तो इसीलिए मैंने आपको बताया। अब माइकोप्लाज्मा क्या होता है? माइकोप्लाज्मा ऑर्गेनिजम्स होते हैं जहाँ पे जो सेल वॉल होती है वो कंप्लीटली लैक होती है, यानी यहाँ पे सेल वॉल नहीं होती। बाकी जितने भी बैक्टीरिया होते हैं वहाँ पे सेल वॉल होती है, बट माइकोप्लाज्मा के अंदर सेल वॉल नहीं होती है। और माइकोप्लाज्मा वाला जो पोर्शन है वो cell the unit of life वाला जो एट्थ चैप्टर है वहाँ पर भी माइकोप्लाज्मा का कंसेप्ट आता है प्रोकैरियोटिक के अंदर।
They are the smallest living cell, यानी ये सबसे स्मॉलेस्ट लिविंग सेल्स होते हैं। Known and can survive without oxygen, यानी ये ऑक्सीजन के विदाउट भी जो है वो सर्वाइव कर जाते हैं। Many mycoplasma are pathogenic in animal and plants, ज़्यादातर जो माइकोप्लाज्मा होती है वो कैसे होती है, पैथोजेंस होती है, यानी डिजीज कॉज करती है किसके अंदर, एनिमल्स के अंदर एंड प्लांट्स के अंदर। यहाँ पे हमारा जो मोनेरा किंगडम है वो कंप्लीट हो जाता है। फिर आता है हमारा प्रोटिस्टा किंगडम। अब प्रोटिस्टा किंगडम भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से जहाँ से 2010 में भी क्वेश्चन आ चुका है और फिर 2016 में भी यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है। अब प्रोटिस्टा होते क्या, जितने भी सिंगल सेल यूकैरियोटिक होते हैं यानी यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक होते हैं उनको किस में रखा जाता है, प्रोटिस्टा में भी रखा जाता है। बट इसकी जो बाउंड्रीज है वो वेल डिफाइंड नहीं है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे किसी के लिए कोई प्लांट हो सकता है, किसी के लिए वो प्रोटिस्टा हो सकता है। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से 2016 और 2022 में क्वेश्चन आ चुका है। अब इस किंगडम के अंदर क्या आते हैं, क्राइसोफाइट आते हैं, डाइनोफ्लेजिलेट्स आते हैं, यूग्लिनोइड्स आते हैं, स्लाइमोइड्स आते हैं, प्रोटोजो आते हैं। अब ये स्लाइमोइड्स वाला 2022 में क्वेश्चन आया था कि स्लाइमोइड्स मोनेरा के अंदर आते हैं क्या, नहीं, ये किसके अंदर आते हैं, प्रोटिस्टा किंगडम के अंदर आते हैं। तो ये भी हमें याद रखना है। क्लियर हो गया। फिर हम बात करते हैं किसके बारे में, क्राइसोफाइट्स के बारे में। अब क्राइसोफाइट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे आप देखिए 15 में क्वेश्चन आया, फिर 16 में क्वेश्चन आया, फिर 17 में क्वेश्चन आया, फिर 18 में क्वेश्चन आया, यानी लगभग कंटिन्यू 4 ईयर इस पैराग्राफ से क्वेश्चन आया, तो ये पैराग्राफ काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया। अब यहाँ पे देखिए क्राइसोफाइट्स के बारे में क्या लिखा है, this group include diatoms and golden algae, जिसको डेस्माइट भी बोलते हैं, यानी इसके अंदर diatoms and golden algae आते हैं। They are found in fresh water as well as marine water, यानी जो क्राइसोफाइट्स होते हैं वो फ्रेश वाटर और मेराइन वाटर दोनों में मिलते हैं। They are microscopic and float passively in water currents, यानी ये कैसे होते हैं, माइक्रोस्कोपिक होते हैं और वाटर करंट के ऊपर पैसिवली यानी विदाउट यूज ऑफ एनर्जी जो है वो उसके ऊपर पैसिवली जो है वो करते हैं, उनको बोलते हैं plankton. Most of them are photosynthetic, ज़्यादा कैसे होती है, फोटोसिंथेटिक होते हैं। यहाँ से आ चुका है। फिर 15 में क्वेश्चन क्या था, in diatoms the cell wall forms two thin overlapping shell which fit together as in a soap box. यहाँ पे जो सेल वॉल होती है वो थिन ओवरलैपिंग करके एक शेल बना लेती है, एक दूसरे के ऊपर फिट होता है, जैसे एक सोप बॉक्स होता है उस टाइप से। अब ये जो वॉल्स होती है वो क्या होती है, एम्बेडेड विद सिलिका, यानी इनके अंदर सिलिका एम्बेडेड होती है, इस वजह से इनकी जो वॉल्स होती है वो कैसे होती है, इनडिस्ट्रक्टेबल होती है। और ये जहाँ पर रहते हैं वहाँ पे बहुत लार्ज अमाउंट में सिलिका रिलीज करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, 1 billion of year is refer to as diatomaceous earth. वहाँ पे जो होने वाली जो होती है उसको बोल देते हैं डायटोमेसियस अर्थ। अब क्योंकि यहाँ पर ये जो होती है वो ग्रीटी होती है सोइल, उस वजह से उसको polishing, filtration, oil and syrup के अंदर यूज किया जा सकता है। बट ये काफी इंपॉर्टेंट है, जैसे 2018 में क्वेश्चन है, diatoms are the chief producer in the ocean, यानी ओशन के अंदर जो होते हैं वो डाई एटम्स क्या होते हैं, चीफ प्रोड्यूसर्स होते हैं। क्लियर है। अब हम बात करते हैं डाइनोफ्लेजिलेट्स के बारे में। डाइनोफ्लेजिलेट्स से AIPMT 2008 में क्वेश्चन आ चुका है, तो इसको हम याद रखेंगे। डाइनोफ्लेजिलेट्स ज़्यादातर कैसे होते हैं, जैसे रेड डाइनोफ्लेजिलेट्स हो गया, इसका एग्जांपल है Gonyaulax, undergo such rapid multiplication that they may sea appear red, यानी यहाँ पर जो डाइनोफ्लेजिलेट्स है गोनियोलेक्स, जो कैसा होता है, रेड डाइनोफ्लेजिलेट्स होता है, वो इतना ज़्यादा मल्टीप्लाई कर जाता है कि वहाँ पे जो सी होता है वो कैसा दिखाई देने लगता है, रेड दिखाई देने लगता है, जिसको रेड टाइड्स बोलते हैं। अब ये इतने ज़्यादा जब डिवाइड करते हैं वो टॉक्सिन को रिलीज करते हैं लार्ज अमाउंट के अंदर, जिससे कि होती है जो अदर मेराइन वहाँ पे लाइफ जो है वो क्या हो जाती है, किल हो जाती है, जैसे आपकी फीसिस वगैरह हो गई वहाँ से।
नेक्स्ट हम बात करते हैं यूग्लिनोइड्स। यूग्लिनोइड्स से आपका क्वेश्चन आ चुका है, क्लियर है, कहाँ से आ चुका है ये, 15 में क्वेश्चन आ चुका है। तो they are photosynthetic in the presence of sunlight, when deprived of sunlight they behave like heterotrophs by predating on the other small organism. यानी जो यूग्लिनोइड्स होते हैं अगर वो फोटोसिंथेसिस भी कर पाते हैं, क्यों? क्योंकि वहाँ पे उनके पास में क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है। जब तक सनलाइट रहेगी तब तक तो वो क्या करेंगे, फोटोसिंथेसिस करेंगे, और अगर सनलाइट नहीं रहेगी तो वो हेट्रोट्रॉप की तरह बिहेव करेंगे और अदर स्मॉल ऑर्गेनिज्म को जो होंगे फीड करेंगे। एग्जाम्पल क्या है यहाँ पे, यूग्लिना है। क्लियर हो गया। स्लाइम मोल्ड्स का यहाँ पे neet 2022 में क्वेश्चन आ चुका है, ये लाइन आ चुकी है। स्लाइम मोल्ड्स आर सेप्रोफाइटिक प्रोटिस्ट, यानी जो स्लाइम मोल्ड्स होते हैं वो कैसे होते हैं, सेप्रोफाइट होते हैं और प्रोटिस्टा होते हैं। उसके बाद में बात करते हैं प्रोटोजन्स के बारे में। प्रोटोजन्स से हमारा क्वेश्चन आ चुका है एमोइबॉइड प्रोटोजन्स। देखिए प्रोटोजन्स में जो है वो हम फोर टाइप में डिवाइड करते हैं। देखिए they are major of four groups, amoeboid protozoan, flagellated, ciliated और स्पोरोजन्स। सबसे पहले हम बात करते हैं एमोइबॉइड प्रोटोजन्स की, तो यहाँ से 2018 में क्वेश्चन आ चुका है। They move and capture their prey by putting out pseudopodia false feet in amoeba. तो यहाँ पे एमोइबॉइड जो प्रोटोजन्स होते हैं वो अपने जो प्रे को कैसे करते हैं, जो स्यूडोपोडिया होते हैं उसकी वजह से उसको कैच करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं फ्लैजिलेटेड प्रोटोजन्स। तो फ्लैजिलेटेड में बोला गया है कि this parasite form cause disease such as sleeping sickness. तो स्लीपिंग सिकनेस डिजीज कोज कर सकता है कौन सा प्रोटोजन्स, फ्लैजिलेटेड प्रोटोजन्स। एग्जांपल दिया हुआ है ट्रिप्नोसोमा। याद रखना है ट्रिप्नोसोमा जो होता है ये स्लीपिंग सिकनेस को कोज करता है और ये फ्लैजिलेटेड प्रोटोजन्स और किस किंगडम के अंदर आता है, प्रोटिस्टा किंगडम के अंदर आता है। ए I P M T 2016 में यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है। फिर हम बात करते हैं सीलिएटेड प्रोटोजन्स। अब ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से जो क्वेश्चन पूछा गया 2018 में ये ncert में कहीं पे भी मेंशन नहीं है। These are differ from all other protozoan on the basis of two nuclei, यानी यहाँ पर जो सिलिएटेड प्रोटोजन्स होता है वो बाकी प्रोटोजन से किस बेस पे डिफरेंस है, क्योंकि यहाँ पे दो न्यूक्लियाई होती है। एक होती है मैक्रो न्यूक्लियाई यानी जो लार्ज होती है वो क्या करती है, मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करती है, और जो माइक्रो न्यूक्लियाई होती है वो किसमें रिप्रोडक्शन के अंदर जो है वो पार्टिसिपेट करती है। एग्जाम्पल बोला गया यहाँ पे पैरामीशियम। फिर स्पोरोजोन से क्वेश्चन नहीं आया। फिर हम बात करें किंगडम फंजाई से, तो किंगडम फंजाई से यहाँ से क्वेश्चन आया है 2019 के अंदर। देखिए with the exception of yeast which are unicellular, काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखना है कि यहाँ पर जो आपकी ईस्ट होती है जो कि आपके ब्रेड वगैरह बनाने में, बियर बनाने में यूज होती है, तो वो जो ईस्ट होती है वो किंगडम फंजाई के अंदर आती है और ये कैसी होती है, यूनिसेलुलर होती है। With the exception of yeast which are unicellular, यानी ऐसी कौन सी फंजाई है जो यूनिसेलुलर होती है वो होती है ईस्ट। फंजाई आर फिलामेंटस, बाकी जो फंजाई होती है वो कैसी होती है, फिलामेंटस होती है। Their bodies consist of long slender thread like structure called hyphae. तो यहाँ पर कैसे होते हैं, लॉन्ग थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जिनको बोलते हैं हिपी। 2019 में क्वेश्चन आ चुका है। और जो नेटवर्क ऑफ हिपी होते हैं उसको बोलते हैं माइसीलियम। क्लियर है, ओके। अब हम बात करते हैं यहाँ से, देखिए काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे 3 टाइम क्वेश्चन आ चुका है, 16 में, 19 में और 2021 में। मोस्ट फंजाई आर हेटेरोट्रोपिक, ज्यादातर जो फंजाई होती है वो कैसी होती है, हेटेरोट्रोपिक होती है। आपको बता दूं कि होती ही हेटेरोट्रोपिक है, फंजाई होती ही हेटेरोट्रोपिक है, कभी भी ऑटोट्रोप नहीं होती है। And absorb soluble organic matter from dead substrate, hence are called saprophyte. तो यहाँ पर जो होती है वो फंजाई सेप्रोफाइट भी हो सकती है, जो डेड सबस्ट्रेट जो होते हैं उनसे अगर फूड ले रही है तो वो क्या हो जाएगी, सेप्रोफाइट हो जाएगी।
पैरासाइट भी हो सकती है। Those that depend on the living plants and animals, उनको क्या बोलते हैं हम, पैरासाइट बोलते हैं। और दो के they also can live as symbiote, और ये सिम्बायोट की फॉर्म में भी रह सकती है फंजाई, जैसे इन एसोसिएशन विद एल्गी जैसे लाइकन हो गया, and roots of higher plant जैसे माइकोराइजा हो गया। माइकोराइजा जो प्लांट फिजियोलॉजी के अंदर हम पढ़ते हैं, और लाइकन्स जो है ये हम इसी चैप्टर के अंदर लास्ट में हम पढ़ेंगे। अभी हम बात करते हैं reproduction in fungi can take place. तो ये तीन प्रकार से हो सकता है, वेजिटेटिव हो सकता है जैसे फ्रेगमेंटेशन हो गया, फ्यूजन हो गया, बडिंग हो गया, एसेक्सुअल भी हो सकता है और सेक्सुअल भी हो सकता है। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से neet 2021 में क्वेश्चन आ चुका है। देखिए the sexual involve the following three steps. तो यहाँ पे जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है उसमें तीन स्टेप होते हैं। पहला क्या है, fusion of protoplasm between the two motile and non motile gamete, यानी यहाँ पे सबसे पहले प्रोटोप्लाज्म जो होता है वो फ्यूज करता है मोटाइल और नॉन मोटाइल गेमीट का, उसको बोलते हैं प्लाज्मोगेमी। प्लाज्मो मतलब यहाँ पे जो प्रोटोप्लाज्म है उसकी फ्यूजन। फिर बात करते हैं फ्यूजन ऑफ टू न्यूक्लियस, उसके बाद में जो दोनों न्यूक्लियस है वो फ्यूज करती है। कैरियो मतलब आपका न्यूक्लियस और गेमी का मतलब फ्यूजन, यानी यहाँ पे न्यूक्लियस फ्यूज करती है। और फिर वहाँ पे क्या होता है, मियोसिस होता है जाइगोट के अंदर, वहाँ पे हैप्लॉइड स्पोर बनते हैं। ये चीज़ क्लियर होगी क्योंकि यहाँ से 2021 में क्वेश्चन आ चुका है। फिर यहाँ पर अगर हम बात करें तो जो हमारी, अ, फंजाई है उसको अलग अलग टाइप में डिवाइड किया गया है, जैसे आपका फाइकोमाइसिटीज हो गया, क्लियर हो गया। फाइकोमाइसिटीज से हमारा कोई क्वेश्चन यहाँ पे नहीं आया। फिर आता है हमारा एस्कोमाइसिटीज, जिसको सेक फंजाई भी बोलती है। यहाँ से क्वेश्चन हमारा आया हुआ है 2015 में एग्जाम्पल से, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए ये किसका है आपका, हमारा एस्कोमाइसिटीज का है। तो यहाँ पर देखिए Neurospora is used extensively in biochemical and genetic work, यानी जो न्यूरोस्पोरा है वो क्या है एक एक्चुअल में, इसके एग्जाम्पल याद रखने हैं। सबसे पहले एस्परजिलस, क्लेविसेप्स और न्यूरोस्पोरा, ये तीनों के तीनों एग्जाम्पल है एस्कोमाइसिटीज के। उसके अंदर जो न्यूरोस्पोरा होता है वो ज़्यादातर जेनेटिक वर्क और बायोकेमिकल के अंदर यूज़ किया जाता है। और many members like morels and truffles are edible and are considered delicious. और इसके अंदर जो मोरल्स एंड ट्रफल्स होते हैं वो कैसे होते हैं, एडिबल होते हैं और डिलीशियस होते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं बेसिडियोमाइसिटीज को। बेसिडियोमाइसिटीज में आपका ब्रैकेट फंजाई या पफ बॉल भी आते हैं और यहाँ से 2018 में क्वेश्चन आ चुका है। क्या बोला गया है, the basidiospores are exogenously production. ये याद रखना है कि जो बेसिडियोस्पोर्स होते हैं वो एक्सोजीनियसली जो होते हैं वो प्रोड्यूस होते हैं बेसिडियम के अंदर, जिसको बोलते हैं basidia. The basidia are arrange in fruiting bodies called basidiocarp. Carp जहाँ पे भी वर्ड आ जाए समझ लेना फ्रूट की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये होते हैं फ्रूटिंग बॉडीज के अंदर अरेंज होती है, जिसको बोलते हैं बेसिडियोकार्प। सम कॉमन मेंबर दिए हुए हैं एस्गेरिकस जिसको मशरूम बोलते हैं, अस्टिलागो जिसको स्मट बोलते हैं, प्यूसिनिया जिसको हम रस्ट बोलते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं ड्यूटेरोमाइसिटीज के बारे में। ड्यूटेरोमाइसिटीज से हमारा 2015 में क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम्पल से। देखिए सम मेंबर्स आर सेप्रोफाइट, यहाँ पर जो ड्यूटेरोमाइसिटीज होते हैं जिसको हम इम्परफेक्ट फंजाई भी बोलते हैं, तो यहाँ पर क्या होता है, सम मेंबर्स जो होते हैं वो सेप्रोफाइट होते हैं और पैरासाइट हो सकते हैं। While large number of them are decomposer, ज़्यादातर कैसे होते हैं वो डीकम्पोजर होते हैं of litter and help in mineral recycling. Example याद रखना है ना, अल्टरनेरिया, कोलेट्राइकम एंड ट्राइकोडर्मा, ये तीनों एग्जाम्पल है किसके, ड्यूटेरोमाइसिटीज के। नेक्स्ट हम बात करते हैं virus, viroid, prions and lichens के बारे में।
अब यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे देखिए 2015 में क्वेश्चन आ चुका है, 19 में क्वेश्चन आ चुका है, यानी जहाँ से 15 में आया वहाँ से 19 में भी आया, फिर 16 में आया, वहाँ पे भी 19 में आया, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे अलग अलग साइंटिस्ट आते हैं, तो यहाँ पे एक साइंटिस्ट आते हैं कौन, एम डब्ल्यू बेजरनिक। अब इन्होंने क्या कहा, demonstrate that the extract of the infected plants of tobacco could cause infection in healthy plants and called the fluid. तो ऐसा हो सकता है कि कोई एक इन्फेक्टेड प्लांट्स है, वहाँ से हम कुछ एक्सट्रैक्ट निकालते हैं, ओके, और फिर उसको हेल्दी प्लांट्स के अंदर डालते हैं फ्लूइड की फॉर्म में, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, वो जो हेल्दी प्लांट था वो भी क्या हो जाएगा, इन्फेक्टेड हो जाएगा। उस फ्लूइड को क्या बोला गया, कॉन्टेजियम वाइवम फ्लूइडम, यानी वो इन्फेक्टियस लिविंग फ्लूइड है जिसकी वजह से अदर जो प्लांट्स है, हेल्दी प्लांट्स है, वो भी क्या हो रहा है, इन्फेक्ट हो रहा है। एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने एम डब्ल्यू स्टेनले 1935 में, इन्होंने क्या कहा, showed that the virus could be crystallized, यानी यहाँ पे जो वायरस होता है वो क्रिस्टलाइज हो सकता है। And crystal consist largely of proteins, और ये जो क्रिस्टल्स होते हैं वो ज़्यादातर किस टाइप के होते हैं, प्रोटीन्स के बने होते हैं, ये भी याद रखना है। 2015 और 19 में क्वेश्चन आ चुका है। दे आर इनर्ट आउटसाइड, यानी जो आउटसाइड के तरफ देखेंगे तो वो बिल्कुल इनर्ट होते हैं, यानी उनमें कोई भी चीज़ें नहीं होती, ऐसा लगता है कि वो बिल्कुल डेड है। Their specific host cell, virus are obligate parasite. काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि वायरस ऑब्लिगेट पैरासाइट, ऑब्लिगेट का क्या मतलब होता है कि 100%, मतलब ये और किसी तरह से सर्वाइव ही नहीं कर पाते, केवल पैरासाइट होकर ही ये सर्वाइव कर पाएंगे, तो उसको बोलते हैं ऑब्लिगेट पैरासाइट। एक होता है फैकल्टेटिव, यानी वो फैकल्टेटिव का मतलब क्या है कि वो बाहर भी सर्वाइव कर पाता है और वो पैरासाइट की फॉर्म में भी सर्वाइव कर पाता है। और ऑब्लिगेट का क्या मतलब होता है कि और उसमें कुछ भी एक्सेप्शन नहीं है, 100% वो पैरासाइट ही है। ओके, नेक्स्ट हम 2016 और 19 में एक और चीज़ पूछी गई है, इन एडिशन टू प्रोटीन वो वायरस ऑल्सो कंटेन जेनेटिक मटेरियल, यानी जो वायरस होते हैं उनके पास में अदर जेनेटिक मटेरियल होते हैं that could either be DNA और आरएनए, यानी यहाँ पे आरएनए भी हो सकता है या फिर डीएनए भी हो सकता है। No virus contain both RNA and DNA, यानी कोई भी ऐसा वायरस नहीं होगा जिसके अंदर दोनों हो जाए, आरएनए भी हो जाए डीएनए भी हो जाए। सिंपल है। जेनेटिक मटेरियल की बात करें, यानी उसका जो मेन जेनेटिक मटेरियल होगा वो या तो आरएनए होगा या फिर वो डीएनए होगा। A virus is a nucleoprotein and the genetic material is infectious, यानी जो वायरस होता है उसके बाहर की जो कवरिंग होती है वो न्यूक्लियोप्रोटीन होती है और जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो कैसा होता है, इन्फेक्टियस होता है, यानी इन्फेक्शन कॉज करता है। ओके, इसके अलावा देखिए यहाँ से 2010 में क्वेश्चन आया, वहाँ से 2014 में भी आया और यहाँ से हमारा 15 में भी आ चुका है। The protein coat called capsid, यहाँ पे जो प्रोटीन की कोट होती है बाहर, जो जेनेटिक मटेरियल के बाहर, उस कोट को जो उस लेयर होती है उसको बोलते हैं कैप्सिड। और ये किससे बनती है, made up of small sub unit called capsomer, और उसके अंदर स्मॉल सब यूनिट्स होती है, कैप्सोमर्स उनको बोलते हैं। प्रोटेक्ट द न्यूक्लिक एसिड, यानी जो अंदर जेनेटिक मटेरियल है उसको प्रोटेक्ट करते हैं। These capsomer are arrange in helical और पॉलीहेड्रल ज्योमेट्रिक फॉर्म, यहाँ पर ये दिखाई दे जाएगा, ये देखिए ये कैप्सिड है और यहाँ पे ये छोटे छोटे कैप्सोमर्स होंगे, इनको जो है वो कवर कर रखा है अंदर। इसके अंदर अगर देखोगे तो ये आरएनए यानी आपका न्यूक्लिक एसिड है, यानी जेनेटिक मटेरियल है। और ये किसका फॉर्म है, ये यहाँ पर देखिए दिखाई दिखाई है, ये टोबैको मोजेक वायरस है टीएमवी। और यहाँ पर अगर आप देखोगे ये हेड है, कॉलर सीथ है, तो ये एक्चुअल में बाहर क्या है, प्रोटीन कोट है, और ये क्या है हमारा एक बैक्टीरियोफेज है।
ओके ओके अब हम बात करते हैं वायरस कोज डिजीज, यानी जो वायरस होते हैं उनसे डिजीज भी हो सकती है, जैसे मम्प्स हो गया, स्मॉल पॉक्स हो गया, हर्प्स हो गया, इन्फ्लुएंजा हो गया, और जो एड्स होती है ह्यूमंस के अंदर वो भी वायरस से होती है। 2015 में क्वेश्चन आ चुका है। प्लांट्स के अंदर बात करें तो सिम्टम्स जैसे मोजेक फॉर्मेशन हो गया, लीफ रोलिंग हो गया, कर्लिंग हो गया, लीफ येलोविंग हो गया, या फिर वेन कलरिंग हो गया, ड्वार्फिंग हो गया, स्टंट ग्रोथ होगी, ये सब कुछ जो सिम्टम्स होते हैं वो किसकी वजह से हो सकते हैं, वायरस की वजह से हो सकते हैं, यानी उसमें कोई इन्फेक्शन हो चुका है प्लांट्स के अंदर, उसकी वजह से ये सब चीज़ें हो सकती हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं वायरोइड्स। अब देखिए वहाँ पे वायरोइड्स कितना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से A I P M T two thousand nine में क्वेश्चन आया, फिर 15 में, फिर 16 में, फिर 17 में, फिर 19 में, फिर 2020 में भी क्वेश्चन आया। तो कंटिन्यूसली देखिए आप कितनी बार यहाँ पे फाइव टू सिक्स टाइम यहाँ पे इसी सिर्फ चार पाँच लाइन ncert के अंदर यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है, तो आगे भी आ सकता है। In 1971 T O Denier discovered a new infectious agent that was smaller than the virus. अब इंपॉर्टेंट है एक एक लाइन। देखिए सबसे पहले जो वायरोइड्स है वो किसने बताया, टी ओ डाइनियर ने बताया। कब बताया, 1971 में बताया। क्या बताया कि ये इन्फेक्टियस एजेंट होते हैं, और क्या बताया कि ये जो वायरस होते हैं उनसे स्मॉल होते हैं और एक डिजीज़ कर सकते हैं, कौन सी, पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज़, यानी यहाँ पर ये जो पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज़ हो सकती है। उसके बाद में it was found to be a free RNA, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यानी यहाँ पे जो जेनेटिक मटेरियल है वो कौन सा है, आरएनए या डीएनए नहीं है। यहाँ पे it was found to be a free RNA हो सकता है। फ्री आरएनए का मतलब क्या हो गया, it lack the protein coat, यानी जो बाहर वाली प्रोटीन कोट होती है वो इसमें नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे it is found to be in virus, जो वायरस के अंदर प्रोटीन कोट होती थी वो वायरोइड्स के अंदर नहीं मिलेगी, इसीलिए इसका नाम जो है वो वायरोइड बोला गया है। आरएनए जो होता है वायरोइड का वो लो मोलिकुलर वेट का होता है, यानी यहाँ पे जो मोलिकुलर वेट होता है वो काफ़ी कम होता है आरएनए का। क्लियर है, ये इतनी ही लाइनों से सिक्स टाइम क्वेश्चन अगर आ चुका है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये चीज़ हो सकती है। वायरोइड्स के बाद बात करते हैं प्रायोन्स की। प्रायोन्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ 2019 में क्वेश्चन आ चुका है, ncert जो है उसके अंदर भी आता है। अब यहाँ पे देखिए प्रायोन्स क्या होता है। In modern medicine certain infectious neurological disease were found to be transmitted by an agent consisting of abnormally folded protein, यानी जो प्रायोन्स होते हैं वो एबनॉर्मल, एक तो नॉर्मली जो प्रोटीन होती है वो फोल्ड होकर पहले प्राइमरी फिर सेकेंडरी फिर टर्सरी फिर क्वाटरनरी स्ट्रक्चर बनाती है, बट अगर वो एबनॉर्मल फोल्ड हो चुकी है तो वो यहाँ पर न्यूरोलॉजिकल डिजीज कर सकती है और उसको बोलते हैं प्रायोन्स। यानी जो प्रायोन्स होती है एक्चुअली में क्या होती है, एबनॉर्मल फोल्डेड प्रोटीन्स ही होती है और कुछ यहाँ पे इन्होंने नहीं बताया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं लाइकन्स के बारे में। तो लाइकन्स से भी 2019 में क्वेश्चन आ चुका है। लाइकन्स क्या होते हैं, सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है। अभी अभी बताया था फंजाई के अंदर पढ़ा था किन किन के बीच में होता है, म्यूचुअली यूजफुल एसोसिएशन होता है बिटवीन एल्गी एंड फंजाई के बीच में। अब आपको पता है कि एल्गी जो होती है वो फोटोसिंथेसिस कर सकती है प्लांट किंगडम के अंदर, जो नेक्स्ट चैप्टर वहाँ पे हम पूरा डिटेल में पढ़ते हैं एल्गी को। तो एल्गी कंपोनेंट जो होती है उसको बोलते हैं फाइको। फाइको आप याद रख सकते हो, पी एच वाई फाइको, यानी फोटोसिंथेसिस, जो फोटोसिंथेसिस करके ये फाइको बायोन्ट होती है। फंगल जो होती है वो कैसी होती है, माइकोबायोन्ट होती है, which are autotrophic and heterotrophic respectively, यानी या जो एल्गी है वो ऑटोट्रोपिक है, फंजाई जो वो हेट्रोट्रोपिक है। मैंने बता चुका हूँ फंजाई कहीं पर भी आए तो वो क्या होगी, हमारी हमेशा हेट्रोट्रोपिक ही होगी।
क्लियर है। एल्गी जो होती है वो फूड प्रिपेयर करती है फंजाई के लिए, और फंजाई क्या करती है उसको शेल्टर प्रोवाइड करती है और एब्जॉर्ब करती है mineral nutrition and water for its partner. Clear हो गया। Lichens are very good pollutant indicator, काफी इंपॉर्टेंट है, जो लाइकन्स होते हैं वो बहुत ही गुड पॉल्यूटेंट इंडिकेटर होते हैं। They do not grow in the polluted areas, यानी जो पॉल्यूटेड एरियाज होते हैं वहाँ पे ये सर्वाइव नहीं कर सकते हैं। यहाँ से हमारा जो चैप्टर वो कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे आप क्वेश्चन वगैरह देख सकते हो। ये 17 में क्वेश्चन पूछा गया, एक्सट्रीम सेलाइन कंडीशन में कौन रह सकता है, अच्छे बैक्टीरिया, वायरस डिफरेंट कैसे है वायरस से, ये सब कुछ पूछा जा चुका है। यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा अलग अलग। तो यहाँ पे देखिए प्रायोन्स, इन्फेक्टियस एजेंट, ये सब कुछ है, वो 19 का क्वेश्चन है, ये 18 का क्वेश्चन है, मैच द कॉलम वगैरह। ये 2019 उड़ीसा स्टेट में, ये 2020 फेज 2 के, ये 22 के, और ये सब कुछ हमारे सामने दिखाई दे जाएगा। क्लियर हो गया। तो ये सब कुछ था इस चैप्टर के लिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ।